Good morning class third. So students now we are going to start the chapter is 13 mapping and neighborhood. So what is the neighborhood? Where we live the place around our houses is our neighborhood. वो प्लेस जहाँ पे हम रहते हैं हमारे आसपास के जो हाउसेस हैं that's called the neighbourhood. वो हमारे क्या होते हैं पड़ोसी होते हैं हमारे नेबर्स होते हैं हमारे आसपास का एरिया ठीक है? तो देखिए, अब बात आती है मैपिंग। तो मैपिंग देखो इस पिक्चर के अंदर, जैसे लास्ट हमने चैप्टर में एक्सप्लेन किया था कि घर का एक लैंडमार्क होता है, हाउस नंबर होता है, तो इसी तरह से मैप होता है, आपको रेडी करना होता है मैप। जैसे कि देखो ये बता रहा है कि वो स्टैंड है, अपना बता रहा है left and right hand, this right hand and this one is the left hand. So वो बता रहा है कि स्कूल है, स्कूल ये सामने बिल्डिंग स्कूल की है, उसके पीछे बता रहा है अल्पना मार्केट है, यहाँ से हम लेफ़्ट जाते हैं तो देखिए साइड में एक पार्क आती है, पोस्ट ऑफिस आता है, that's called the landmarks. ये सब क्या है, लैंडमार्क्स हैं। फिर बता रहा है मेट्रो ओवर ब्रिज, मेट्रो का ऊपर से ब्रिज जा रहा है, उसे क्रॉस करना है, क्रॉस करने के बाद फिर एक पार्क आती है, मेट्रो स्टेशन आता है, हम्म, तो यहाँ से हम टर्न लेंगे तो इसका घर आ जाता है। क्लियर है? तो अगर वो बता रहा है हमारी राइट साइड से आते हो, अगर आप स्कूल के सामने फेस करके खड़े हो जाओ, आपकी राइट साइड पर, राइट साइड पे बना हुआ है ऑफिस कॉम्प्लेक्स, फिर आपको मेट्रो लाइन क्रॉस करनी है, मेट्रो लाइन क्रॉस करते ही मेट्रो स्टेशन है। अब यहाँ से तो रास्ता नहीं है, है ना, तो दोबारा से उसको यहीं से ही टर्न करके जाना है। तो उसने बताया है कि रास्ता जो है वो इसी साइड से है, लेफ़्ट साइड से, जो कि टर्न करके उसके हाउस के अंदर आप जा सकते हो। तो ये होता है बेटा मैपिंग, जिसको हम मैप को ड्रॉ करते हैं और इसको बताते हैं, लैंडमार्क दिए होते हैं, हिंट दे करके बताना, ठीक है। अब यहाँ भी देखो बहुत सारे हाउसेज होंगे, कौन से हाउस में जाना है, तो हमें क्या करना है, हाउस का एड्रेस भी मेन हमें पता होना चाहिए, हाउस नंबर, हाउस का एड्रेस, तो that's also important. Okay, so now start the chapter. The place around our house is our neighbourhood. It has many important place and buildings. तो बहुत ज़्यादा होती है, किस जगह पर है और कौन सी बिल्डिंग है, बहुत ज़रूरी है। If we want to explain the location of any building in our neighbourhood to someone, we will need to make a rough drawing. A rough drawing is to called a sketch. To explain in detail, we may draw a map.
तो देखिए वो बता रहा है कि जैसे हमारा घर है, मैंने आपको बताया, तो घर की हमें बिल्डिंग का हाउस नंबर, उसकी पूरी लोकेशन पता होनी चाहिए। आप किसी को हिंट दे रहे हैं कि आपका घर कहाँ है, तो आप उसको बताएंगे ना कि आपके आसपास लैंडमार्क क्या है, वो बाहर मेट्रो साइड से वो आएगा, तो उसको लोकेशन देना, एक जस्ट स्केच बना करके देना, उसे क्या बोलते हैं हम, मैपिंग। ठीक है, तो यही मैपिंग होती है। आगे देखिए, Map, meaning of a map. A map is a drawing of an area of a flat surface. There are different type of map. Map usually show exact measurements. Map must importantly, importantly show locations where thing, where things are. They also indicate the distance of one place from another. एक जगह से दूसरी जगह पर जाने का लोकेशन देना, डिस्टेंस बताना। जैसे आप बता सकते हैं कि जैसे ही आप, अ, टेन स्टेप्स चलेंगे तो वहाँ पे एक स्कूल पड़ता है, वहाँ से आप राइट लेते हैं तो फिर हॉस्पिटल पड़ता है। तो इस तरह से हम किसी को बताते हैं, उस रास्ते को बताते हैं। बताना अलग बात है, लेकिन उसकी मैपिंग करना, इस तरह से उसको ड्रॉ करके बनाना, तो ये क्या होता है, मैप होता है, उसका स्केच तैयार करना। Okay, Map often given the aerial views of the place. Place look, look different when viewed from air and land. ठीक है, तो ये हमें बताता है, ये जगह हमें बताती है जब हम देखते हैं उसको एयर से या फिर लैंड से, यानी ऊपर उसको बाय एयर से भी देख सकते हैं, एरोप्लेन से, हेलीकॉप्टर से। तो इस तरह के मैप रेडी होते हैं जिस तरह से वो उस प्लेस पर पहुंच पाते हैं हमारे एयर ट्रांसपोर्ट से भी। ठीक है, तो इसीलिए ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट होते हैं। तो a map with the drawing of a small area such as a house or a market complex is called a plan. तो अगर हम पहले से ही प्लान करके चलते हैं अपना हाउस मेकिंग के लिए या फिर किसी मार्केट के लिए, तो हमें पूरा एक मैप तैयार होना ही हमारा क्या है, पहले से ही प्लान करके चलना। तो जैसे लोग हाउसेस तैयार करते हैं, अपने घर बनवाते हैं, जैसे बिल्डिंग्स बनती है, तो उन सब के पहले क्या बनते हैं, मैप बनते हैं। वो मैप जब पास होते हैं, जब वो फाइनल होते हैं, तो जा कर के वो बिल्डिंग्स को बिल्ड करते हैं। Features of a map, map के अंदर क्या-क्या होना चाहिए। Maps have symbols and coloured that show the different things. Lots of tiny green trees as symbols of for the forecast forests. तो देखिए वो बता रहा है मैप के अंदर कलरफुल होना चाहिए, ये नहीं कि एक ही कलर को आप सब जगह यूज़ कर रहे हो। तो ग्रीन कलर हमें मोस्टली यूज़ करना चाहिए ट्रीज़ के लिए। जहाँ कहीं फॉरेस्ट आता है तो फॉरेस्ट का सिंबल होता है, फॉरेस्ट के सिंबल को शो करना चाहिए।
Water bodies are coloured blue. जब भी कुछ वाटर बॉडीज आती हैं तो उसका कलर कैसा होना चाहिए? ब्लू कलर में होना चाहिए। And open the land space are often coloured green in map. जैसे ही ओपन एरिया आता है, जैसे हाउस है, हाउस के जब हाउस के बाहर का एरिया होता है तो हमें उसको भी लैंड को कैसा शो करना है? ग्रीन कलर में शो करना है, ठीक है। Map have a key or has a legend that the tells that each symbols in the map stand for. तो हमें एक मैप के अंदर जो है इस तरह से सिंबल्स के साथ उसको शो करना चाहिए, ठीक है। एक उसको की दे देनी चाहिए जिसे हम लेजेंड भी बोलते हैं, की बोलो या लेजेंड बोलो, जैसे फॉरेस्ट का बताया है, इसी तरह से सिंबल्स देना। लैंडमार्क्स, लैंडमार्क्स की बात करें, लैंडमार्क आपको पता है। Landmarks are special places, buildings और a tree market on a map. It can be an old old tree, a park, a school and anything else, anywhere else. Anything, कोई भी चीज़ हो सकती है, जैसे कि मैंने बताया ही था आपको, कोई स्पेशल डॉक्टर की जो मेन डॉक्टर शॉप होती है, हॉस्पिटल होता है, टेंपल होता है, व्हाटएवर, कोई भी आप एक लैंडमार्क दे सकते हैं। Every map has four direction. Market is a corner to give the reader an idea about the directions in which a place is located. तो हमें साथ में मैप होता है, आपको पता है फोर डायरेक्शंस होती हैं, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ, ठीक है। तो ये डायरेक्शंस होती है, हम डायरेक्शंस के साथ भी इसे बांट सकते हैं, ठीक है, डिवाइड कर सकते हैं। अब बात करते हैं डायरेक्शंस। तो there are four main directions, east west north and south. तो देखिए नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट, ठीक है। They are called cardinal direction. So what is the cardinal directions? There are four directions are east west north south, ठीक है। तो ये हमारी क्या होती है? Cardinal directions सी, ओके। अब देखो जब हम सन की साइड अपना फेस करते हैं तो देखो सन जो है वो यहाँ से राइज होता है और इस साइड से सेट होता है। अब इन्होंने इस साइड घुमा दिया, ईस्ट यहाँ कर दिया तो नॉर्थ यहाँ आ गया, ईस्ट यहाँ नॉर्थ यहाँ, तो वेस्ट आ गया, इसकी अपोजिट आता है ईस्ट के, और नॉर्थ के अपोजिट साउथ आता है, ठीक है। तो जब अपना फेस हम ईस्ट की साइड करेंगे तो हमारे बैक साइड वाला क्या होगा, अपोजिट क्या होगा, वेस्ट। यानी हमारा सिर ईस्ट पर है तो हमारे पैर कहाँ पर हैं, वेस्ट में है, ठीक है। तो इसी तरह हमारा जो लेफ्ट हैंड होगा, राइट हैंड होगा वो साउथ में होगा और लेफ्ट हैंड हमारा नॉर्थ में होगा, ठीक है। कब? जब हम अपना फेस मॉर्निंग के टाइम पर ईस्ट साइड पे करते हैं तब, ओके।
नेक्स्ट देखिए, तो इसमें यही एक्सप्लेन किया हुआ है, stand the facing the rising sun, the sun rising in the east and the set in the west. So when facing the rising, rising sun you are facing the east. जब सन राइजिंग होता है तो अपना फेस करेंगे ईस्ट की side. Behind you is, behind you is the west, तो हाँ, आपका पीछे का हिस्सा क्या हो जाएगा, वेस्ट में। Stretch both your arms sideways, your left arm is pointed to the north and your right arm is pointed to the south. देखो, to tell a person how to reach a place we use a directional word such as the left, right and straight. जब हम किसी को डायरेक्शंस बताते हैं तो हम इन वर्ड्स का यूज़ करते हैं। आप लेफ्ट टर्न लो, राइट टर्न लो, स्ट्रेट चलो, तो बताते हैं ना, इस तरह का साइन होता है। ये होता है लेफ्ट टर्न करो, राइट टर्न करो, और ये होता है स्ट्रेट जाओ। जब इस तरह से आता है तो हम बोलते हैं यू टर्न ले लो, है ना। तो also we use the landmark to give the directions. On a map north is at the top, south is the, south is at the bottom, west is on the left and east is on the right. तो अगर हम सामने की तरफ खड़े होंगे, जैसे मैंने आपको ये वाली डायरेक्शन सभी एक्सप्लेन की है, तो इस डायरेक्शन के अंदर सामने फेस करते हैं नॉर्थ, तो हमारी बैक साइड क्या हो जाएगी, साउथ, और हमारा राइट हैंड कहाँ पे होगा, ईस्ट में, एंड लेफ्ट हैंड वेस्ट। ठीक है, तो बाकी की जो है इम्पॉर्टेंट ऑफ अ मैप ये हम नेक्स्ट में, नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। ओके।